हाय गाइस, सत श्री अकाल, नमस्ते, welcome back to my channel. सबसे पहले तो जी आपको karwachauth की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो देखिए जी, मैंने अपने हाथों से ही मेरे karwachauth के लिए छन्नी को देखिए कितनी सुंदर तरीके से सजा लिया है और सिर्फ पाँच मिनट लगे हैं इसको सजाने में छन्नी को, और पाँच मिनट ही लगे हैं हमारे ये जो गड़बी बोलते हैं जिसमें हम पानी डालते हैं, ये, ये लोटे को सजाने में सिर्फ पाँच और पाँच, देखिए जी सिर्फ दस मिनट में मैंने ये दोनों चीज़ों को तैयार कर लिया है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रही है। देखिए पूरा सेट मेरा बन गया है। आप भी मेरी तरह जी अपने हाथ से अपनी ये चीज़ों को सजा सकते हैं। अगर आपके पास सिर्फ दस मिनट का टाइम है ना, तो बहुत ही आराम से आप, बहुत ही आसानी से आप इनको, ये चीज़ों को अपने लिए तैयार कर सकते हैं। तो चलिए जी, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। तो हमारी karwachauth के लिए जी स्पेशल वाली छन्नी बनाने के लिए हमने देखिए ये मेरी, अ, मैदे वाली छन-, छन्नी है एक्चुअली, देखिए ये लिखा हुआ है इसके ऊपर मैदा, मैदे वाली छन्नी है, ज़्यादा नहीं हम लोग यूज़ करते, अ, तो इसलिए मैंने ये ले ली। अ, देखिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको डेकोरेट करेंगे और बाद में ना ये निकाल भी सकते हैं, मतलब ऐसा है। तो आप अपने जो भी आप रेगुलर यूज़ करते हैं आटे वाली छन्नी वो भी ले सकते हैं इसकी जगह पर। और दूसरी, अ, अ, चीज़ है जी हमारा, देखिए ये कॉटन का मैंने एक रेड कपड़ा ले लिया है, ये मेरे पास पड़े हुए थे, आप कोई भी कलर का ले सकते हैं जो आपको अच्छा लगता है, लेकिन रेड वगैरह रहता है ना तो karwachauth पे अच्छा लगता है रेड कलर, तो इसलिए मैंने रेड लिया है। ये मेरे पास काफ़ी सारा कपड़ा पड़ा हुआ है। और मैं क्या करूँगी जी, इसकी ना बस ऐसे पतली सी एक स्ट्रिप काट लूँगी। जैसे ये देखिए ये है ना हमारा, ये एक्चुअली कपड़ा ना पतला है, अभी ऐसे वीडियो में लग रहा है, लेकिन जब ये तैयार हो जाएगा ना तो ऐसे नहीं दिखेगा, मतलब अंदर से ये ट्रांसपेरेंट जैसे दिख रहा है ना, तो मैं इतने साइज़ की ना इसकी ऐसे पट्टी काट लूँगी। और दूसरी चीज़ है जी हमारी ये पॉम पॉम्स, ये मैंने ना ऊन के बनाए हैं, मेरे पास वेस्ट ऊन पड़ी हुई थी तो उसके बनाए हैं मैंने। और मैं जो लास्ट वीडियो आपके साथ शेयर की थी ना, लटकन वगैरह बनाए थे वेस्ट मटेरियल से, वेस्ट ऊन से, वेस्ट चूड़ियों से, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पर जाकर आप चेक कर सकते हैं वो, वो वीडियो बहुत ही कमाल की आपके काम आने वाली है दिवाली पर। हम अपने घर को कैसे वेस्ट चीज़ों से डेकोरेट करते हैं। तो देखिए अगर नहीं आपको बनाने आ रहे तो मैं एक बार इधर आपको बता देती हूँ। तो ये ना छोटे वाले पॉम पॉम्स है जो मैंने देखिए पंद्रह से बीस टाइम ना इसको उनको ऐसे घुमा लिया है। इसको अभी इधर से कट करेंगे। कट करने के बाद जी हम इसको ना ऐसे सेंटर में से, बिल्कुल सेंटर में से टाइट कर कर अच्छी तरह से बांध देंगे। और उसके बाद जी हम ये जो जॉइंट्स हैं ना इसके, इनको काट देंगे, दोनों तरफ से काट देंगे। और इसको जो भी है एक बराबर कर लेंगे हम लोग, एक्स्ट्रा जो धागे वगैरह है ना इनको काट कर दोनों साइड से, ताकि ये, अ, एक्स्ट्रा ये है ना बड़े छोटे नहीं रहे धागे। तो ये हमने काट लिया है जी। उसके बाद इसको देखिए ऐसे गोल कर दीजिए, तो ये हमारा देखिए पॉम पॉम तैयार हो गया है।
तो देखिए जी मैंने ये कट कर ली है और हम अभी क्या करेंगे, इसको ना ऐसे सब तरफ से इसको लगा कर ना अच्छी तरह से इधर ना सुई धागे से इसको अटैच कर देंगे। इसको मतलब कि ये टाइट कर देंगे अच्छी तरह से कि निकले नहीं। या फिर हम क्या करेंगे, ग्लू गन की हेल्प से, मतलब हॉट ग्लू की हेल्प से इसको चिपका देंगे। इधर देखिए जी मैंने ये रेड जो कपड़ा है इसको कवर कर दिया है पूरा। और अब भी हम क्या करेंगे जी, देखिए मेरे पास ना ये गोटा पड़ा हुआ था, ये भी आ, मतलब आ, ये मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया होगा, काफ़ी बड़ा रोल था और ये बचा हुआ गोटा है मेरे पास सिल्वर कलर का। तो देखिए मैं ना अभी ना इस पर बस ऐसे दो पट्टियाँ लगा दूंगी। और ये ना मैं एक्चुअली ये हॉट ग्लू की हेल्प से कर रही हूँ। देखिए ये मेरे पास ग्लू गन है, तो ग्लू गन से ना क्या होता है ना, फटाफट जो काम है हमारा हो जाता है। तो देखिए मैं ऐसे इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी लगाकर ना गोटे के ऊपर ग्लू तो इसको चिपकाती जाऊंगी। आप चाहो तो फेविकॉल से भी कर सकते हो, लेकिन फेविकॉल से ना थोड़ा सा सूखने में टाइम लेता है, इसलिए मैं क्या करती हूँ यही ज़्यादा यूज़ करती हूँ ग्लू, ये हॉट ग्लू जो होती है। तो ये लग गया जी हमारा, देखिए गोटा मैंने दो पट्टी लगा दी है। अभी बारी है जी हमारे पॉम पॉम्स लगाने की। देखिए आप इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं, ऐसे भी अच्छी लग रही है, लेकिन karwachauth के लिए बना रहे हैं तो क्यों ना इसको और सजाया जाए। हमारे स्पेशल डे के लिए बन रही है जी हमारी छन्नी, तो हम लोग इसको थोड़ा सा और डेकोरेट करेंगे जी। तो मैं देखिए जी अभी इधर ऐसे पॉम पॉम्स लगा दूँगी। और ये देखिए जी, ये मैंने ना एक्चुअली रेड मेरे पास पहले से ही पड़े हुए था, ये ऊन थी ना जो, एक्चुअली मुझे ये येलो लगाना चाहिए था, येलो इस पर ज़्यादा दिख कर आता था। चलो कोई बात नहीं, जो कलर है अपने पास हम लगा देंगे बस, क्योंकि हम एक्स्ट्रा खर्चा तो नहीं करने वाले <laughs> इस पर। तो उसके बाद देखिए जी ये हमारी रही ग्लू गन, और इसको थोड़ा थोड़ा ग्लू लगाते जाएंगे और इधर हम चिपकाते जाएंगे फटाफट से, क्योंकि ये ना ये ग्लू होती है ना बड़े ही काम की चीज़ है। ये जो हॉट ग्लू है ना मुझे तो बहुत पसंद आई। इसके सामने ना सब फेविकॉल वगैरह सब मतलब फेल है, ये फटाफट से मतलब ये हो जाता है, इसको सुखाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। वही टाइम पर देखिए। तो इधर पॉम पॉम्स देखिए जी मैंने पूरे चिपका दिए हैं इसको। और ये मैंने पहले भी आपको बोला ना, देखिए मुझे ना रेड कलर ना कुछ इधर जम नहीं रहा, क्योंकि पॉम पॉम्स अगर मैं बनाऊंगी ना दूसरे कलर के तो मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम हो जाएगा और ये वीडियो मुझे जल्दी जल्दी से अपलोड करनी है। तो मैं क्या करूँगी जी, इधर देखिए मेरे पास ना ये कुछ मिरर्स पड़े हुए हैं बचे हुए, तो मैं ना अभी इसको इधर यूज़ करूँगी। ये जो रेड कलर का हमारा पॉम पॉम है ना, इसके ऐसे करके ना मैं इसको ग्लू गन की हेल्प से, मतलब हॉट ग्लू की हेल्प से इधर चिपका दूंगी, तो ये दिख कर आएगा। देखिए मैंने एक इधर चिपकाया हुआ है, तो देखिए जी ये रेड कलर का पॉम पॉम भी हमारा दिख कर आ रहा है। अभी मैं सब पर ऐसे एक एक मिरर चिपका दूंगी। तो ये देखिए जी कितनी खूबसूरत सी छन्नी बनकर हमारी बिल्कुल तैयार है। और ज़्यादा से ज़्यादा देखिए इसमें फाइव सेवन मिनट्स लगे हैं, ज़्यादा कुछ भी टाइम नहीं लगा इस पर। फाइव मिनट पर बनकर ये देखिए तैयार हो गई है हमारी ब्यूटीफुल सी छन्नी। और अगर मार्केट में ऐसी चीज़ें लेने जाओ ना तो काफ़ी कॉस्टली मिलती है। और अभी देखिए जी, अभी ये मेरे पास ना कुछ सामान बच गया है, ये पॉम पॉम्स भी बच गए हैं और ये मिरर वगैरह भी बच गए हैं और गोटा तो मेरे पास पड़ा हुआ है काफ़ी सारा बचा हुआ। तो मैं क्या करूँगी जी, मैंने सोचा ना कि क्यों ना हम ये जो लोटा है जिसमें पानी डालते हैं इसको भी थोड़ा सा सजा लिए लें। तो मैं अभी क्या करूँगी जी, देखिए ये हमारे पास जो कपड़ा बचा हुआ है ना रेड कलर का, बस इसको ना कुछ भी ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ दो मिनट लगेंगे बस आपको देखना। देख के देखिए मुझे ऐसे कपड़े, ऐसे लोटे को कपड़े के ऊपर रखेंगे और इसको सब तरफ से ऐसे पकड़ लेंगे अच्छी तरह से टाइट कर कर। देखिए आप देखते जाइए मैं कैसे कर रही हूँ, बिल्कुल इजी है, कुछ टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ दो मिनट में हमारा जो लोटा है ना ये बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगा हमारी छन्नी के साथ मैचिंग मैचिंग। तो इसको हम क्या करेंगे जी, इसको ये जो गोटा है ना हमारा देखिए, इसको ना इधर हम ऐसे कर कर टाइट बांध लेंगे। और देखिए इसको ऐसे मैं टाइट कर कर गांठ बांध दूंगी। ये लीजिए जी, हमने इधर गोटा बांध दिया है और एक्स्ट्रा गोटा देखिए मैंने इसको इधर से काट दिया है। और अब भी हम क्या करेंगे जी, देखिए ये कोना पकड़ लेंगे बस इधर, और इससे ना ऐसे इसके साथ में ऐसे करते हुए ना देखिए गोटे के बिल्कुल बाजू में, एक तो मेरी कैंची भी अभी गड़बड़ कर रही है <laughs> बच्चे लेकर बैठे रहते हैं ना कैंची तो ख़राब कर देते हैं, कुछ भी काटते हैं ना ये लोग कैंची से। तो इधर से ना मैं देखिए इसके साथ साथ में ना ऐसे कट कर दूंगी कपड़े को। तो इसको ना जी देखिए मैंने और गोटे से ना अच्छी तरह से टाइट कर दिया, दो तीन बार गोटा का चक्कर इधर कर कर ना इसको टाइट मैंने बांध दिया है। अभी हम इस पर लगाएंगे जी पॉम पॉम, हमारी छन्नी के साथ बिल्कुल मैच कर देंगे। बस इसको आप देखते जाना कितना सुंदर लगेगा। और मैं ये सब कर कर आपको फिर दिखाती हूँ। ये लीजिए जी हमारे पानी डालने के लिए लोटा भी, जिसको गड़बी बोलते हैं हम लोग, वो भी बनकर बिल्कुल तैयार है हमारी छन्नी के साथ मैचिंग मैचिंग। देखिए कितना अच्छा सेट बन गया है और सिर्फ दस मिनट लगे हैं हमें इसको बनाने में, इसको डेकोरेट करने में। तो इसलिए अगर आपके पास सिर्फ टेन मिनट्स भी है तो आप ये काम बहुत ही आराम से कर सकते हैं, कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो चलिए गाइस आज की वीडियो का करते हैं इधर ही एंड। अगर मेरी वीडियो ये थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और अच्छी अच्छी वीडियोस देखना चाहते हैं, मेरे व्लॉग्स देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए जी। साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना, जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचेगा। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.